दोस्तों 2022 स्टार्ट होने के बाद काफ़ी Electric scooter और काफ़ी इलेक्ट्रिक व्हीकल में यहाँ पर जो Subsidy प्रोवाइड हो रही है तो bajaj chetak electric scooter की भी गाइज यहाँ पर Subsidy यहाँ पर जो है अपडेट हो चुकी है। 2022 में यहाँ पर जो है इसकी न्यू प्राइस आई है। इसका रीज़न ये है कि हमारा जो bajaj chetak electric scooter है वो पूरी तरह से कम्प्लीटली मेड इन इंडिया हो चुका है। तो इसके स्पेयर पार्ट वगैरह जो पहले बाहर से आते थे वो यहाँ पर जो इंडियन मार्केट से ही ले रहे थे, इसलिए यहाँ पर प्राइस चेंज हो चुकी है। एंड इस वीडियो में कम्प्लीटली बात करेंगे कि अभी के हिसाब से 2022 में आपको bajaj chetak electric scooter लेना चाहिए नहीं लेना चाहिए, वो भी हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो वीडियो एंड तक ज़रूर देखना गाइस, वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट एंड बहुत ही यूजफुल वीडियो होने वाला है। और गाइस रनिंग कॉस्ट की बात करें तो ट्वेंटी टू रुपीज़ में ये 95 किलोमीटर्स की रेंज आपको प्रोवाइड करता है इतने खर्चे में, और कैसे करता है वो भी हम आगे डिस्कस करेंगे। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है मयूर एंड आप देख रहे हैं special electric YouTube channel ride with Mayur. सबसे पहले आप यहाँ पर लुक देख लीजिए, इंडिकेटर्स का लुक वगैरह भी आपको अच्छा मिल जाता है। एंड सबसे अच्छी बात गाइज ये है कि इस Electric scooter में आपको मेटल बॉडी देखने को मिल जाती है, यानी सभी Electric scooter से बेस्ट आप इसको कह सकते हो। इसकी प्राइस ज़्यादा लगती है काफ़ी कस्टमर को, बट गाइज इसकी प्राइस ज़्यादा होने के कारण इसकी स्ट्रॉन्ग बॉडी भी है। उसके बाद आपको काफ़ी बटन्स वगैरह भी जो आपको आगे मिलते हैं वो बहुत स्टाइलिश मिलते हैं, जैसे कि drive mode, return mode and और भी कई सारे फीचर्स आपको इसमें देखने को मिल जाते हैं। एंड गाइज bajaj chetak का आपको पूरी तरह से कम्प्लीटली रिव्यू देखना है तो उसका भी वीडियो मैंने ऑलरेडी डाल दिया है, तो वो भी आप जो लाइव bajaj chetak का रिव्यू भी देख सकते हो। एंड इसका मैंने ओनरशिप रिव्यू भी किया है तो वो भी आप देख सकते हो। डिस्क्रिप्शन पर आपको दोनों की लिंक अवेलेबल हो जाएगी। और गाइज इसका वेट की बात करें तो 132 किलो की आपको यहाँ पर जो इसका वेट Electric scooter का है। एंड पूरी तरह से कम्प्लीटली ओनरशिप रिव्यू आप जो एक बार चेकआउट ज़रूर करना इस वीडियो को। और उसके बाद गाइज इसके यहाँ पर जो है, अ, इंडियन मार्केट में आपको यहाँ पर Electric scooter में काफ़ी Electric scooter में सर्विस इशू आता है, बट आपको बजाज में वैसा नहीं है। bajaj chetak electric scooter का अभी तक का सभी कस्टमर का यहाँ पर जो सर्विस के बारे में कोई भी यहाँ पर जो है कंप्लेंट नहीं है। ज़्यादातर का काफ़ी Electric scooter की कंपनी की ब्रांड के तरफ से काफ़ी आपको यहाँ पर जो है सर्विस में, सर्विस में इशू आता है, कुछ ना कुछ कंप्लेंट आती है। बट आपको bajaj chetak electric scooter की केटीएम के शोरूम में आपको यहाँ पर जो है उसकी सर्विस वगैरह जो भी कुछ स्पेयर पार्ट वगैरह ख़राब होते हैं, कुछ प्रॉब्लम आता है तो आप वहाँ पर जाकर कर एक्सचेंज चेंज वगैरह रिपेयर वगैरह कर सकते हो। तो ये एक अच्छी बात है। उसके बाद इस Electric scooter में आपको काफ़ी अच्छे फीचर्स भी मिल जाते हैं, जैसे कि इसकी वारंटी की बात करें तो वारंटी आपको लगभग 3 ईयर की वारंटी या 50,000 किलोमीटर तक की वारंटी आपको प्रोवाइड की जाती है। जो कि इसमें बैटरी की बात करें तो बैटरी आपको काफ़ी, अ, यू अच्छी बैटरी मिल जाती है। जैसे कि रेंज आपको इसको 95 किलोमीटर्स की रेंज जो कि 5 घंटे में मतलब 5 घंटे में फुल चार्ज हो जाती है। एंड बैटरी की बात करें तो I P sixty seven lithium ion की बैटरी आपको इसमें प्रोवाइड की जाती है, जो कि गाइज़ कंपनी बोलती है कि ऑफिशियल बजाज बोलता है कि इसकी बैटरी की लाइफ जो है गाइज़ लगभग सत्तर हज़ार किलोमीटर तक यहाँ पर जो आराम से चलने वाले, अगर आप यूज़ अच्छे से करते हो नॉर्मली, या सेवन ईयर या सात साल आप इसको बोल सकते हो, सात साल तक यहाँ पर बैटरी की लाइफ बहुत ही ऐसी कंपनी बोलती है। एंड अराउंड स्पीड की बात करें तो गाइज़ ये लगभग सिक्सटी किलोमीटर पर हर तक का टॉप स्पीड देती है, जो कि zero to forty kilometre per hour तक का 4.5 सेकंड में पिक लेती है। और गाइज मोटर की बात करें तो 4 किलो वाट की मोटर आपको इसमें प्रोवाइड की जाती है। तो गाइज यहाँ पर हम बात करें कि इस Electric scooter को लेना चाहिए नहीं लेना चाहिए, क्योंकि पाँच या सात साल तक तो आपको कोई बैटरी का मेंटेनेंस नहीं है। जैसे कि अदर्स ब्रांड में हम नहीं जा सकते, क्योंकि अदर ब्रांड्स में आपको सर्विस में भी प्रॉब्लम आता है। एंड जो गाइज लिथियम आयन के बैटरीज यूज़ करते हैं कंपनी, वो लिथियम आयन बोलते हैं, बट उसकी क्वालिटी जो है दो या तीन साल तक ही रहती ज़्यादा से ज़्यादा। बट कंपनी ने यहाँ पर जो पाँच या सात साल तक यहाँ पर बजाज ने कहा है, तो आप एब्सोल्युटली ले सकते हो इस Electric scooter को। सबसे पहले यहाँ पर जो है कोई भी आप प्रोडक्ट लेते हो तो उसका सर्विस अच्छा होना चाहिए, क्योंकि बाद में आपको दिक्कत ना आनी पड़े। तो वैसा आपको यहाँ पर जो बजाज में नहीं है, आपको सर्विस काफ़ी अच्छी बजाज में मिलेगी। एंड बॉडी जो गाइस स्ट्रॉन्ग बॉडी मिलेगी आपको, मतलब लुक जो गाइस वैसा ही लुक रहने वाला है। अदर ब्रांड्स में अगर आप जाओगे तो उसमें मेटल बॉडी जो अवेलेबल नहीं होती, फाइबर की बॉडी होती है, तो उसमें गाइस दिक्कत क्या आती है कि बाद में आपको उसमें जो है लुक वो उसका ख़राब हो जाता है, या उसमें मतलब प्लास्टिक जो होता है वो गाइस धूप से वो ख़राब हो जाता है। तो वैसा नहीं है, आपको बजाज चेतक में बहुत ही स्ट्रॉन्ग बॉडी देखने को मिल जाती है। आपको तो स्टार्टिंग में थोड़े पैसे जाएंगे, बट आपको हंड्रेड परसेंट क्वालिटी प्रोडक्ट मिलेगा। कंफर्ट हो गया, कोई भी बात हो गई तो बजाज आपको काफ़ी अच्छा प्रोवाइड करेगा। तो एक बार आप जो है ज़रूर विजिट कीजिए bajaj chetak electric scooter को, जाकर टेस्ट ड्राइव लीजिए एंड एब्सोल्युटली आपको पसंद आएगा। एंड अगर आपने ओनरशिप रिव्यू वीडियो, वीडियो नहीं देखा तो उसका भी वीडियो जो डिस्क्रिप्शन पर लिंक है, पूरी तरह से कम्प्लीटली ओनर से हमने बात की है to Z point, and review भी आपको bajaj chetak electric scooter का मिल जाएगा, तो आप उस वीडियो को देख सकते हो। और गाइज इलेक्ट्रिक व्हीकल हो या कोई भी Electric scooter से रिलेटेड वीडियो हो आपको हमारे चैनल पर मिल जाएगा। तो यार प्लीज़ यार सब्सक्राइब और बेल को ऑन ज़रूर करना, क्योंकि काफ़ी फ्रेंड्स सब्सक्राइब नहीं करते। और आपको क्या लगता है कमेंट सेक्शन में जाकर ज़रूर बताइए। तब तक के लिए गाइज इलेक्ट्रिक व्हीकल यूज़ करते रहिए। Go green go electric.